नमस्ते, Practical Guru और बाइक मैकेनिक ट्रेनिंग में आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आज आपको बता रहा हूँ कि two stroke engine के अंदर PISTON RING को किस तरीके से फिट करते हैं और पिस्टन की क्या पोजीशन रहती है और सिलेंडर ब्लॉक के अंदर किस तरीके से पिस्टन को फिट करना चाहिए। तो सबसे पहले ये two stroke engine रहता है, तो two stroke engine के अंदर पोर्ट रहते हैं, एक इनलेट पोर्ट, आउटलेट पोर्ट और ट्रांसफ़र पोर्ट। और फोर स्ट्रोक engine के अंदर वाल्व रहते हैं, इनलेट वाल्व, आउटलेट वाल्व, ये दो वाल्व रहते हैं। अब इसकी जो शेप रहता है पिस्टन का two stroke engine में देखो इस तरीके का रहता है और फोर स्ट्रोक में बिल्कुल फ्लैट रहता है। तो ये two stroke का, और two stroke के अंदर बहुत सारे दिख रहा होगा ये होल रहते हैं, वन टू थ्री, तीन होल रहते हैं और एक तरफ होल नहीं रहता है। अब जब भी आप PISTON RING को फिट कर रहे हो तो आपको बिल्कुल देखना है किस तरीके का फिट करना है। तो हमेशा ये जो एरो मार्क दिख रहा है आपको, ये एग्जॉस्ट की तरफ रहता है। एरो मार्क का मतलब रहता है ये एग्जॉस्ट की तरफ इसका डायरेक्शन होना चाहिए। अब ठीक है, अब ये वाला आपको जो दिख रहा है, जो होल दिख रहा है, इसके अंदर जो ट्रांसफर पोर्ट रहता है, ये ट्रांसफर पोर्ट, इसके अंदर से ट्रांसफर एयर और फ्यूल का मिक्सचर इधर से ट्रांसफर होता हुआ पिस्टन के ऊपर आता है। इसलिए यदि आपने इसको उल्टा फिट कर दिया तो ये कभी भी इंजन चालू नहीं होगा और प्रॉब्लम करेगा, क्योंकि ट्रांसफर होगा ही नहीं ना एयर फ्यूल का मिक्सचर। इसलिए इसकी पोजीशन हमेशा इधर होती है और मार्क एग्जॉस्ट की तरफ होता है। ये होगा। अब इसको पिस्टन फिट करने का, PISTON RING को किस तरीके से फिट करेंगे तो जी आपको दिख रहा है ये PISTON RING रहती है, इसके ऊपर दो मार्क रहते हैं, देखो दिख रहा है, ये हमेशा ये मार्क नीचे फ्लैट में होता है, ऊपर कट मार्क होता है, ये ऊपर लगेगा। ये बिल्कुल ध्यान रखना, किसी किसी में टॉप रिंग लिखी रहती है, किसी में नहीं लगी रहती है, तो आपको ध्यान रखना ये ग्रू वाला नीचे रहता है, ठीक है। तो आपको इस तरीके से बिल्कुल फिट करना है। अब इसकी एक पोजीशन रहती है, आपको दिख रहा है एक ये पोजीशन रहती है और एक ये पोजीशन रहती है। जो इसका अंदर जो पिस्टन का जो पॉइंट रहता है, अब जो PISTON RING की जो लास्ट पॉइंट रहता है, एक ये और एक इसके अंदर होना चाहिए यहाँ पर, और दूसरा यहाँ पर होना चाहिए। इससे क्या रहता है, कंप्रेशन और ऑयल लीक नहीं होता है, तो बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। तो सबसे पहले जब भी आप फिट करो तो आपको यहाँ पर इस मार्क पर फिट करना है, उसको आपको इस तरीके से रखना, इसको ये इसको ये फिट हो जाती है। PISTON RING फिट करने में आसान रहता है, बिल्कुल आपको पता होना चाहिए। ये वाला ग्रुप भी आपको यहाँ पे पता होना चाहिए, ये यहाँ पर लगेगा, ठीक है। और इसको फिर इसको देख लो एक बार और मैच कर लो, एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है। इसके बाद इसको अंदर आप इसको आराम से फिट कर दो। इसको दबाकर फिट करना है आपको, और जैसा आपको अनुभव रहेगा उसके अनुसार आपको इसको अंदर फिट करना है। तो ये आराम से इसके अंदर फिट हो जाता है। तो आज आपने देखा किस तरीके से two stroke engine के अंदर PISTON RING फिट करते हैं, उसका कौन सा डायरेक्शन होता है और पोर्ट की तरफ हमेशा ये वाला होना चाहिए। तो आपको बिल्कुल इस तरीके का आपको इसके अंदर फिट करना है। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो thank you for watching this video. मैं Prakash Kumar Saini, thank you.